बिहार के चनाव में इस बार रोजगार एक बड़ा मुद्दा है, हम इस वक्त बेगू सराइ में हैं, बिहार का इंडस्ट्रियल बेल्ट है ये, लेकिन यहाँ पर लोग जो हैं, उन्हें फिर भी रोजगार नहीं मिल पाता है, आप अपना नाम बताएंगे? मेरा नम प्रहलाज सिंभा, और आप श्रीड यूनियन के साथ है? जी, मैं AI2C बेगू सराइ का जेनरल सिगरेटी हूँ और एस्टेट एजकुर्टिव मेंबर हूँ तो यहाँ पे ये बिहार का इंडस्ट्रियल इलाका है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ से माइग्रिंट करोर का प्रोजेक्ट यूं कहा जाए तो चल रहा है, चाहे रोड फोर लेन का सवाल हो, या NTPC के अंदर हो, या फाटिलाजर के अंदर हो, या रिफाइंडिकर, और इसमें जो अस्थानिये मजदूर बेरुजगार नौजबान हैं, उन नौजबानों को गुरूबत्ता प लेकिन तता कथित परबंधन, मैं कह रहा हूँ कि तता कथित परबंधन, जिसमें बिहार सरकार के मुलाजिम भी हैं, मान्यय जिलाधिकारी हों, मान्यय आरक्षिय अधिक्षक हों, जो भी हों, ये तता कथित परबंधन भी, जो लोग परबंधन से मिलके बाहुवली लोग तेडिर लेते हैं और तेंडिर लेने के बाद अपने धंग से बाहर से बहार से वा बाहर के मजदूरों को लाते हैं वे घुसराइब है उनको उस रूप मेंcellynCr tão नहीं रोब्लेंस पर एंथे एक इस्वा यानि कि यहां पर भ़ारमे इतनी समच्या है कि लिए उसके बाद बाय से मजदूर आ रहे हैं, यहां बेरोजडारी का सवाल है, परहजिके यह नवजवान देख रहे हैं, ये बेरोजडार नवजवान है, इन हाथ को काम मिलने के वज़ाए खादकारखाना हो या रिखाइनरी हो इन इसे क्यूं होता है कि ये मजदूर रहेंगे। तो जो जो मन दारी से union का काम करता है कि मजबूर हग कें एक मजदूरी में जो सरकारी रेट उसके आधार पर भुक कर wizard का्रा भाने के लिए संघर्स्रत रहें लेकिन बाहर से मजदूर रहेंगे जिस रूम में आप रख रहें तो उस रूम में उसको रखिए रस जाया हूं खा amis इसका लाव बिभिनतर के संबेदक कंपनी को मिल रहा है और इसका पोशक इसका मददगार जिला परशाषन भी है जुकि जिला परशाषन से जब मांग की जाती है विवागी अस्तर पर मांग की जाती है यह में स्टेगल के लिए तैयार है यूनियन नेताओं सहित रहेंगे मुझे कोई फिक्र नहीं है कि मजदूरों के सवाल पर अगर जान भी देना परे तो जान देंगे बेगुस रह जिले में अस्थान या मजदूर जो इंडेस्ट्रियल इलाके के बगल में हैं उन मजदूरों को कार्ज में भागिदारी सोनिशित करने के लिए यहा जो बोट दिया वह भी हमारे साथ है जो जीतेंगे तो जनता जो नहीं भी बोट दिया वह भी हमारे साथ है हम उनके सवालों को लेकर भी संगर्शत हैं संगर्शत रहें तो आप ट्रेड यूनिन के साथ हैं यहां पे जो लोग काम कर रहे हैं जैसे आपने पताया काफी लो यह कहा जाए कार्पोरेट शिक्तर इसकी एक गजब की पॉलिसी ते हुई है और वह पॉलिसी क्या है कि उस पॉलिसी के अंतरगत जब 403 रुपया मजदूरी है नियुनुतम आरस सरकार का 403 रुपया मजदूरी है तो उस 403 के जगह पर वारा घंटे वर्क लेकर के उसको मात दो किया जाता है तुम कराओ फिदे में ना उसको बॉनस देना है ना युसका नोटीश पी मिलेगा न लीपյेंट मिलेगा ना कोई लांसेज मिलेंगे न उसका यह सपीशिस-दिक काम किया बारा-दिरहें प्त। लेकिन मजबूरी है संबेदक में पेमेंट करता है तीन हजार रुपईया उसे रिटर्न लेता है बेरोजगारी का सवाल है जो पैसे मर रहे हैं उस पे रिश्वत भी देनी पड़ती है तेस्वत तीन हजार रुपया मंतली वापस लेता है कई मजदूरों से यह सवाल आ रहे हैं और यह बिहार के इंडस्ट्रियल एरिया का हाल है इसके साथ ही अभी में जो लेबर कोड में यहां परिवर्तन किये गए हैं उसको लेकर क्या है यहां पर हाला कि जैसा आफ कह रहे हैं कि बाहर से हैं जाल टर मजदूर और यह os implications किरजफ करने की लिए लेकिन लेबर कोड्श के आने के बाद में कुछ परिवर्तन आया है लोगों के काम करने की जो परिस्थितिय愛 उसम साथ कार्खाना itself लेकिन सरकार्ड नमणाया है तुम लागुं करेगा भलपुरबक लागु करने का पर्यास करेगा दूसरा सब्सक्राइब कि यह जो का्नुन का तो यह कानून का असर मजदूरों पर व्यापक रूप से पर रहा है कि अब 8 गंटे के बदरे हमको 12 गंटा करना पर जाएगा और कहीं कहीं सिगुरेटी गाइड में लोग हैं सिगुरेटी गाइड में भी लोग काम करते हैं उन्हें 12 गंटे में भी 6,000 मजदूरी मिलती है कहा गया सरम लिभाग कहा गया जिला परसासन कहा गया कौन इसको देखेगा कौन intelligence है देखने बाला अगर टेड़िएन का लीडर नाम बताता है उस पर तो वो काता है कि मजदूर को किसी तरह से मॉबलाइज कर लो यूनियन का कम खत्म हो गया अरे तुमको दिये छे महिना का चोचो आजार रुपया चलो एक महिना दस आजार उपर से दे देते हैं मजदूर भी बेरोजगारी का आलम है चुप हो जाता है यस सवाल है इसली इस सवाल पर बारीकी से लवने किया बचकता है पर सिक्षित मजदूर जब होंगे और कानूनों को जब समझेंगे punct영 ये चाज़ा होगी widely और क्रांटी का रूप लेगा जब क्रांटी का रूप लेगा तो निश्चित रूप से परिवर्तन होना है तो भले ही इस बार चुनाव में रोजगार एक बड़ा मुद्दा हो बिहार के इस इंडस्ट्रियल बेल्ट में मजदूर बाहर से लाए जा रहे हैं और स्थानिय लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है अंजली ओजा, Go News